हेलो एवरीवन, अभी तक हमने डिस्कस किया था basic structure doctrine का पार्ट वन। अब हम इस वीडियो में पार्ट टू पर डिस्कस करेंगे, यानी कि जो बचा हुआ था भाग उसको ही आगे बढ़ाएंगे। तो हम पढ़ रहे थे इवोल्यूशन कैसे हुआ basic structure doctrine का। पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं first constitution amendment, Shankari Prasad versus Union of India का केस, Sajjan Singh Golaknath तथा Kesavananda Bharati versus state of Kerala उन्नीस सौ तिहत्तर। ये सारे केसेस हम अपने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो ये सभी कैसे थे, प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड थे। भूमि अधिग्रहित हो रही है तो इन लोगों ने केस कर दिया कि हमारे फंडामेंटल राइट का हनन हो रहा है, तो फंडामेंटल राइट basic structure का पार्ट है या नहीं है, या इनको संशोधित किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, इसके ऊपर ये सारे वीडियो केसेस थे। जो अगला केस है हमारा Indira Gandhi versus Raj Narain case. तो जैसा कि हम सभी जानते हैं, इंदिरा गांधी जी भारत की पहली और एकमात्र फीमेल प्राइम मिनिस्टर हैं। इनने बहुत लंबा कार्यकाल रहा इनका, ग्यारह वर्ष लगभग इनका समय था। और जो राज नारायण है ये फ्रीडम फाइटर थे और पॉलिटिशियन भी थे। इंदिरा गांधी सरकार की आलोचना करते थे, इनकी जो भी पॉलिसीज़ रहती थी उनकी आलोचनाएं करते और अपोज करते थे। अब ये स्टोरी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैं आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ। देखिए, इंदिरा गांधी जी उन्नीस सौ सड़सठ में प्रधानमंत्री बनी थी और फिर इकहत्तर में अगले चुनाव होने थे। तो इन चुनाव में राज नारायण इनके अपोज में इलेक्शन के लिए खड़े हुए थे रायबली रायबरेली यूपी से। और ये किसकी पार्टी में थे? जो राम मनोहर लोहिया जी की पार्टी थी, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, उसके कैंडिडेट थे ये। अब क्या होता है, ये इलेक्शन हार जाते हैं, लेकिन अपनी हार को बर्दाश्त नहीं करते। इलाहाबाद हाई कोर्ट में इंदिरा गांधी जी के ख़िलाफ़ अपील कर देते हैं कि इन्होंने इलेक्टोरल माल प्रैक्टिस की है, इन्होंने चुनाव में अपनी जो पावर का दुरुपयोग किया है, ये सारे सैंक्शन इन पे लगाते हैं। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो वर्डिक्ट आता है बारह जून उन्नीस सौ पचहत्तर को, उन्होंने इंदिरा गांधी जी की सदस्य सदस्यता को खारिज करने का आदेश दिया, डिस्क्वालीफाई किया उनको। छः साल तक लोकसभा या इलेक्शन से दूर रहने के लिए कहा गया।
तो इसके बाद इंदिरा गांधी जी पहुंचती हैं Supreme Court में। Supreme Court ने भी वो डिसीज़न को होल्ड किया, कहा कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का डिसीज़न सही है, लेकिन उनको परमिशन दे दी कि आप प्रधानमंत्री के पोस्ट पर रह सकती हैं अगले छः महीने तक के लिए। और अब क्या हुआ कि देश में विद्रोह होने लगे, पॉलिटिकल क्राइसिस हो गई इंडिया में, इनसे रिज़ाइन का रिज़ाइन की मांग करने लगे। जयप्रकाश नारायण ने मांग की रिजाइनेशन की। तो इंदिरा गांधी जी के ख़िलाफ़ पूरे भारत में प्रदर्शन हुए। यही कारण था कि 25 जून 1975 को आर्टिकल तीन सौ बावन का यूज़ किया गया, इमरजेंसी लगाई गई देश में। और इन्होंने इमरजेंसी लगाई तो काफ़ी सारे नेताओं को जेल में बंद कर दिया था, जो भी बोलते थे इनके ख़िलाफ़। और इन्होंने क्या किया, थर्टी नाइन्थ Constitution अमेंडमेंट कर दिया। अब थर्टी नाइन्थ Constitution अमेंडमेंट क्या था कि जो भी इलेक्शंस होंगे, मतलब जो आ, ये जो है इनके डिस्प्यूट्स जो होंगे president, vice president, prime minister और स्पीकर के जो इलेक्शन के डिस्प्यूट्स होंगे उनको जुडिशियरी judiciary के स्कोप से दूर रखा गया। मतलब इनके बीच में judiciary इंटरफेयर नहीं करेगी। किसके बीच में? अगर प्रेसिडेंट का, वाइस प्रेसिडेंट का, प्राइम मिनिस्टर का और स्पीकर का चुनाव संबंधी कोई मामला है तो कोर्ट बीच में नहीं आ सकती। तो ये केस इसी संशोधन के कारण किया गया था कि क्या ये जो थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट है ये वैलिड है कि नहीं है। तो इसकी वैलिडिटी चेक करने के लिए ये केस है। तो इस इस केस की इस केस की सुनवाई जो है वो उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, सोलहवें चीफ जस्टिस इंडिया थे यशवंत विष्णु चंद्रचूड़, उन्होंने की थी। और थर्टी नाइन्थ Constitution अमेंडमेंट को इनवैलिड घोषित कर दिया गया था। कहा कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि Parliament का जो अमेंडिंग पावर है, Constitution को अमेंडमेंट करने का जो पावर है वो इतना असीमित नहीं है कि उसका जो Constitution का Basic Structure है उसको आप डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, ये कहा गया। कहा कि पावर सिर्फ Parliament के पास नहीं है, पावर का वितरण है, सेपरेशन ऑफ पावर और रूल ऑफ law और फ्री और फेयर इलेक्शन, ये हमारे बेसिक फीचर के मूल बिंदु हैं। तो इनको किस तरह से बदला जा सकता है, इसलिए इस Constitution अमेंडमेंट को अवैध घोषित कर दिया गया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया गया।
अब क्या होता है, थोड़ी सी आगे की स्टोरी भी देख लेते हैं। जब आ, फिर उन्होंने क्या किया, फोर्टी सेकेंड Constitution अमेंडमेंट कर दिया 1976 में और कहा कि लोकसभा का टर्म बढ़ा दिया गया पाँच से छः वर्षों तक के लिए और Article 368 के तहत Parliament को अनलिमिटेड कर दिया गया और कोई भी अमेंडमेंट क्वेश्चन नहीं किया जा सकता किसी भी कोर्ट में, चाहे वो फंडामेंटल राइट को भी छीन, छीने या कुछ भी करे। तो ये फंडामेंटल राइट का जब हनन हुआ, ये भी इन्होंने अमेंडमेंट कर दिया था उसमें। उसके बाद जब इमरजेंसी ख़त्म हुई थी सेवेंटी सेवन में, तो इंदिरा गांधी जी की सरकार बुरी तरह हारी थी, इलेक्शन हुए थे और उनके अगेंस्ट में फिर से राजनारायण जी खड़े हुए थे और इस बार इंदिरा गांधी जी को पचपन हज़ार दो सौ वोट से हारना पड़ा था और देश में पहली बार नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट फॉर्म हुई थी मोरारजी देसाई जी की और राजनारायण को हेल्थ मिनिस्टर बनाया गया था। तो ये थोड़ी सी स्टोरी थी। अब अगला केस क्या होता है, फर्स्ट फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हो गया, आ, उसके बाद अगला केस होता है मिनर्वा मिल केस 1980 का। तो ये जो मिल है ये कॉटन मिल है कर्नाटक में, है ना, एक प्राइवेट टेक्सटाइल मिल है और कम प्रोडक्शन के चलते एक जांच बैठाई गई थी सरकार के द्वारा तथा इसको नेशनलाइज कर दिया गया। सिख इंडस्ट्रीज़ अंडरटेकिंग एक्ट 1974 के तहत इसको नेशनलाइज कर दिया गया। तो क्या हुआ, पिटीशन फाइल की गई, कहा कि ये फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी कंफ्यूज करते हैं। डीपीएसपी को वरीयता दे दी गई फंडामेंटल राइट्स के ऊपर और कहा गया पिटिशनर के द्वारा कि ये जो फोर्टी सेकेंड Constitution अमेंडमेंट हुआ है ये स्थायी इमरजेंसी लगा देता है। कहा कि इमरजेंसी के दौरान हमारे फंडामेंटल राइट कुछ टाइम पीरियड के लिए ही हमसे छीने जाते हैं, लेकिन फोर्टी सेकेंड Constitution अमेंडमेंट एक स्थायी इमरजेंसी लगा देता है क्योंकि हमारे फंडामेंटल राइट को हमेशा के लिए हमसे छीन लिया जाता है। इसमें फंडामेंटल राइट को सस्पेंड नहीं और परमानेंटली हटा दिया गया है, ऐसा पिटिशनर के द्वारा कहा गया था। तो क्या सरकार कभी भी अपनी मनमर्जी करेगी? सारा पावर क्या सरकार ने अपने हाथ में ले रखा है? तो इस जजमेंट का जो वर्डिक्ट आया था उसने फोर्टी सेकेंड Constitution अमेंडमेंट के कुछ भाग को इनवैलिड इनवैलिड घोषित कर दिया था, कहा कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और ये क्लियर किया था कि Parliament और Parliament सुप्रीम नहीं है। क्या क्या सुप्रीम है? Constitution of India is the supreme.
जो लिमिटेड पावर है अमेंडमेंट करने का Parliament का, वो एक बेसिक फीचर ही है, ये भी कहा गया। कोर्ट ने जुडिशियल रिव्यू को ऐड किया गया और कहा कि फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी में directive principle of state policy, इनमें एक बैलेंस बनाकर चलना होगा। अगला लैंडमार्क केस है वमन राव केस 1981 का। ये केस भी प्रॉपर्टी राइट से रिलेटेड ही है, फंडामेंटल राइट से। अब ये क्या कहता है, ये वमन राव जो केस है इसमें forty two, forty second constitution amendment और कुछ आर्टिकल 31 ए और 31 बी इनके बारे में चैलेंज किया गया था इनको। Supreme Court में एक केस पहले से ही फाइल था, दत्तात्रेय गोविंद केस, लेकिन 1967 में इमरजेंसी के कारण इस केस को रिजेक्ट कर दिया था। और तभी फोर्टी फोर्थ Constitution अमेंडमेंट हुआ था जिसमें आर्टिकल 31 और 31 ए को हटा दिया था। तो जो वमन राव केस है वो रिव्यू है दत्तात्रेय केस का। तो इसका जो जजमेंट आया था, सबसे पहली बात तो इसने जो मिसकंसेप्शन था हर एक केस का कि क्या फंडामेंटल राइट्स का वॉयलेट होता है तो ज़रूरी है क्या basic structure का भी वॉयलेट होता है। तो इस जजमेंट में ये क्लियर हुआ था कि अगर फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन हो रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि basic structure का भी वॉयलेशन हो रहा है, राइट। देखिए जो केशवानंद भारती केस जो था, इससे पहले के भी केस थे, उनमें प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में कहा गया था जो हनन हो रहा था। तो इसके बीच में जो फोर्टी फोर्थ Constitution अमेंडमेंट हुआ था उसमें प्रॉपर्टी राइट को कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बना दिया था, ना कि फंडामेंटल राइट बचा। तो अब ऐसे में जो नाइन्थ शेड्यूल में एक्ट है उन पे जुडिशियल रिव्यू होगा या नहीं होगा। तो अगर सारे केसों को हटाते हैं उसमें से तो विद्रोह होने लगते पुराने केसेस के भी सारी जो फाइल्स खुलती। तो इसके लिए एक लाइन ड्रॉ कर दी गई, कहा कि जो केशवानंद भारती केस का जजमेंट आया था 24 अप्रैल 1973, इसके बाद के जो भी केसेस रहेंगे उन पे जुडिशियल रिव्यू होगा, उससे पहले के केसेस पर नहीं होगा। तो एक लाइन ड्रॉ कर दी गई। ये इस वमन राव केस की इम्पॉर्टेंट पॉइंट था, ये बिंदु थी इम्पॉर्टेंट। अगला केस आता है Indira Sawhney versus Union of India 1992 का। इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड जान लेते हैं। देखिए, मंडल कमीशन का गठन हुआ था जनता पार्टी मोरारजी देसाई की उसके द्वारा उन्नीस सौ उन्यासी को।
किस चीज़ के लिए? सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस हैं उनका आइडेंटिफिकेशन करने के लिए। अगले साल 1980 को बीपी सिंह की वीपी सिंह ने अनाउंस किया कि वो मंडल कमीशन की जो रिपोर्ट थी उनकी रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट करते हैं। क्या थी इसमें? 27 परसेंट रिजर्वेशन देने की बात की गई थी ओबीसी कैंडिडेट्स के द्वारा के लिए। अब इशू क्या है? इशू है हमारे संविधान में आर्टिकल 16 डील कर करता है इक्वल अपॉर्चुनिटी से। तो 61 वन और 61 फोर ये आपस में ही कॉन्फ्लिक्शन प्रोवाइड क्रिएट करते हैं। तो जो 16 फोर है ये सुपरसीड करता है 16 वन को, क्योंकि 61 वन कहता है कि इक्वल अपॉर्चुनिटी और सिक्सटीन फोर्थ कहता है गवर्नमेंट रिजर्वेशन देगी ओबीसी को। तो इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है, जो इक्वलिटी है उसको अबॉलिश किया जा रहा है आर्टिकल सिक्सटीन में। तो कोर्ट के द्वारा इसका जो वर्डिक्ट था उसमें 10 परसेंट पुअर सेक्शन के लिए रिजर्वेशन देने की बात जो कही थी, हायर हायर कास्ट के जो पुअर सेक्शन थे उनको रिजेक्ट कर दिया गया और 27 प्रतिशत रिजर्वेशन ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए और दिया गया, जो क्रीमी लेयर को हटा दिया गया उसके बेसिस पर। प्रमोशन में रिजर्वेशन को असंवैधानिक घोषित किया गया और रिजर्वेशन जो टोटल रिजर्वेशन है वो 50 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए, ये लिमिट सेट की गई। कैरी फॉरवर्ड रूल को भी लगाया गया, जैसे कि अभी कोई वैकेंसीज अनफिल्ड हैं तो वो नेक्स्ट ईयर उन पे उनको उन वैकेंसीज़ को नेक्स्ट ईयर फिल किया जाएगा, लेकिन उसमें भी 50 प्रतिशत का जो रूल है वो नहीं वायलेट होना चाहिए। एक परमानेंटली स्टैट्यूटरी बॉडी स्टैब्लिश की जाएगी किस चीज़ के लिए, ओबीसी जो लिस्ट है उसमें कौन-कौन आएगा और कौन-कौन नहीं आएगा उसके लिए। और बेसिक फीचर में रूल ऑफ लॉ ऐड किया गया। अब एस आर बोम्मई केस है उन्नीस सौ चौरानवे का। इसका बैकग्राउंड क्या है? कर्नाटक में एट्टी नाइनटीन एट्टी थ्री में गैर कांग्रेसी सरकार बनती है जनता पार्टी की। रामकृष्ण हेगड़े उसके सीएम होते हैं और S R Bommai industrial minister थे। इन्होंने पंचायती राज को बहुत मजबूत किया, लेकिन कुछ समय बाद इन पर जो रामकृष्ण हेगड़े हैं उन पर करप्शन के चार्ज लग गए थे, तो हेगड़े जी ने रिज़ाइन कर दिया था 1988 में और एस आर बोम्मई जो है वो सीएम बन गए थे।
अब किसी पार्टी, अब किसी विधायक ने, पार्टी के विधायक ने गवर्नर को एक लेटर लिखा कि आप मेजॉरिटी चेक करें, सरकार से मेजॉरिटी का आ, समर्थन अपना आ, दिखाएं। तो आ, लेकिन यह सामने आया कि लेटर पर विधायकों के जो सिग्नेचर हैं वो फर्जी थे। बोम्मई को मौका ही नहीं दिया गया अपना बहुमत साबित करने का, और गवर्नर ने गवर्नर ने प्रेसिडेंट को ये लेटर भेज दिया और प्रेसिडेंट ने प्रेसिडेंट रूल लगा दिया कर्नाटक में, जिससे इनकी सरकार गिर गई और इन्होंने Supreme Court में अपील की। तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट केस है ये। इससे हमें पता चलता है कि प्रेसिडेंट रूल तीन सौ छप्पन इसको भी चुनौती दी जा सकती है। और इसका जो वर्डिक्ट आया, कहा कि सेक्युलरिज्म जो है हमारे भारत का बेसिक फीचर है, और वर्डिक्ट में कहा गया कि तीन सौ छप्पन आर्टिकल जो है वो हमारे प्रेसिडेंट को कंडीशनल पावर देती है। ये जो आर्टिकल है कंडीशनल पावर देता है, ना कि एब्सोल्यूट पावर। ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, एकदम इररिलेवेंट है कि प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से प्रेसिडेंट रूल नहीं लगा सकता। इस केस के बाद ये डिसाइड किया गया कि आ, संसद की स्वीकृति अब राज्यसभा और लोकसभा दोनों से पास करवाना पड़ेगा अगर प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट रूल लगाना है तो। और <coughs> दो महीने के समय सीमा के भीतर दोनों हाउसेस से रेक्टिफाई कराया जाएगा, तभी स्टेट असेंबली को डिसॉल्व किया जा सकता है। इस केस के तहत सेंटर पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लग गई प्रेसिडेंट रूल इम्पोज करने की। ठीक है, तो इसके बाद जो ये तो हमने कर लिया डिस्कस कि बहुत दोनों हाउसेस से रेक्टिफाई कराया जाएगा और प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से ही सस्पेंशन नहीं कर सकता लेजिस्लेटिव असेंबली का। और जो Supreme Court ने ये भी कहा कि जो प्रोक्लेमेशन है इम्पोजिशन ऑफ आर्टिकल 356 ये भी जुडिशियल रिव्यू का ही सब्जेक्ट है। तो जो सस्पेंड की गई थी कर्नाटक लेजिस्लेटिव असेंबली उसको रिएक्टिव किया गया। अब जो basic structure doctrine है इसके क्रिटिक्स क्या क्या है, क्या आलोचनाएं होती हैं इसकी, देखिए। सबसे पहली तो ये कि ये अनडेमोक्रेटिक है। किस तरह से अनडेमोक्रेटिक है, क्योंकि जो जजेस हैं वो सरकार वो पब्लिक के द्वारा चुने हुए नहीं हैं, वो डिसाइड कर रहे हैं कि क्या आ, क्या होना चाहिए basic structure और क्या नहीं है। तो इसलिए कहा गया कि अनइलेक्टेड जजेस हमारे Constitution अमेंडमेंट को स्ट्राइक डाउन कर देते हैं, मतलब जो भी हमारी Parliament पब्लिक के द्वारा चुनी गई है, वो अगर Constitution में कोई अमेंडमेंट करती है तो अनइलेक्टेड जो चुने हुए नहीं हैं पब्लिक के द्वारा, वो लोग इसको स्ट्रक डाउन कर देते हैं। तो ये एक अनडेमोक्रेटिक प्रक्रिया है तथा ये मेजॉरिटी के भी विरुद्ध है। अब देखा गया है कि आ, मतलब कंफ्यूजन क्रिएट होता था कि Basic Structure कहाँ लिखा है, तो कोर्ट ने क्या कहा कि आप Constitution के प्रिएम्बल को रेफ़र कर सकते हैं जब भी कंफ्यूजन होगा कि Basic Structure क्या है, तो Constitution के प्रिएम्बल में हमारा Basic Structure की अच्छी छाप है। तो ये हमने डिस्कस किया basic structure doctrine का पार्ट टू। तो इस तरह से ये टॉपिक फिनिश होता है। Thank you very much.